नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 117 साल बाद महाशिवरात्रि 1 मार्च को इस राशि पर धन लुटाएंगे भगवान भोलेनाथ। दोस्तों, हिंदू धर्म में देवों के देव महादेव के भक्तों के लिए महाशिवरात्रि का व्रत विशेष महत्व रखता है। खासकर महाशिवरात्रि पर मंदिरों में आस्था का अद्भुत नज़ारा हमें देखने को मिलता है। तीनों लोकों के मालिक भगवान शिव बाबा महादेव का सबसे बड़ा त्यौहार महाशिवरात्रि होता है। कहते हैं कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान शंकर भोले बाबा पृथ्वी पर माता पार्वती के साथ उन जगहों पर होते हैं जहां-जहां उनके शिवलिंग हैं। यह पर्व फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। दोस्तों, इस बार महाशिवरात्रि का पावन पर्व 1 मार्च 2022 दिन मंगलवार को मनाया जाएगा और इस दिन एक बहुत ही अद्भुत महायोग भी बन रहा है। जी हाँ, जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस दिन पंचग्रही योग बन रहा है जो कि बहुत ही शुभ और फलदायी योग माना जाता है। दोस्तों, बता दें कि इस दिन भगवान शिव के भक्त पूरी श्रद्धा भाव से उनकी पूजा आराधना करते हैं। शायद आप लोगों में ही बहुत लोगों को ये बात पता ना हो कि साल के हर महीने मासिक शिवरात्रि भी मनाई जाती है, लेकिन साल में दो बार आने वाली शिवरात्रि का एक अलग ही महत्व होता है। साल में आने वाली इन दोनों ही शिवरात्रि को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। एक शिवरात्रि श्रावण मास और दूसरी फाल्गुन मास को मनाई जाती है। इस बार जो शिवरात्रि आ रही है वह 1 मार्च को यानी मंगलवार के दिन मनाई जाएगी। मंगलवार के दिन महाशिवरात्रि के पड़ने की वजह से बहुत बड़ा महासंयोग अब बनने जा रहा है और इस महासंयोग से कुछ विशेष राशि वाले जातकों की किस्मत भी अब महादेव की कृपा से खुलने वाली है। इन राशि वालों की अब सभी मनोकामनाएं भगवान भोलेनाथ स्वतः अब दूर करने वाले हैं। तो आइए आपको हम आज बता दें कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी है जिनकी सभी मनोकामनाएं अब भगवान भोलेनाथ बाबा पूरी करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि इस बार की जो महाशिवरात्रि है कई सारे दुर्लभ योग और राजयोग लेकर आई है। 1 मार्च को ये अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा क्योंकि इस बार की महाशिवरात्रि के दिन कई सारे विशेष लाभ बनने जा रहे हैं, कई सारे अद्भुत योग बनने जा रहे हैं और 117 साल बाद ऐसा आपको अद्भुत महासंयोग देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस बार की महाशिवरात्रि बहुत ही खास रहने वाली है। भगवान भोलेनाथ को महाशिवरात्रि के दिन बेलपत्र जरूर चढ़ाएं।
यानी नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें और एक लोटा जल लें और उसमें आप बेलपत्र एक किसी पात्र में रख लें, धतूरा भांग और आप मदार के पुष्प रख लें, समय के पुष्प रख लें, आप सफ़ेद पुष्प रख लें और भगवान भोलेनाथ बाबा की पूजा आराधना जरूर करें। दोस्तों बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि के दिन कई सारे अद्भुत राजयोग और धनयोग बनने से कुछ विशेष राशियां ऐसी हैं जिनके ऊपर भगवान भोलेनाथ बाबा धन लौटाते नजर आएंगे। तो दोस्तों बता दें कि सबसे पहली और खुशनसीब जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के आपको बताना चाहेंगे कि आपके ऊपर अब महादेव की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। अब आपको आने वाले दिनों में अनेक जगहों से धन का लाभ होता नजर आएगा। धन संपत्ति के मामले में आप बहुत लकी रहेंगे। जिस किसी कार्य में आप हाथ डालेंगे भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बरसेगी। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की वजह से बिजनेस व्यापार को और भी ज़्यादा आप तेजी से बढ़ा पाएंगे। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। जीवन में चल रही परेशानियां अब महादेव की कृपा से दूर होने वाली है। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की कृपा से अब आपको दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दे कि भगवान भोलेनाथ की कृपा से इस बार की महाशिवरात्रि आपके लिए बहुत लकी रहने वाली है। अब आपको धन से मालामाल महादेव और माता पार्वती बना सकते हैं। बता दें कि इसमें बिजनेस व्यापार का विस्तार कर पाएंगे और नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ एक बड़ी नौकरी जॉब लग सकती है। बड़े अधिकारियों से आपके संबंध बेहतर होंगे। घर परिवार का माहौल अच्छा रहेगा। घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। जी हाँ, बता दें कि वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा, सुख शांति से बीतेगा। दाम्पत्य जीवन में खुशियां बरसेंगी, एक दूसरे के करीब और ज़्यादा से ज़्यादा समय गुजारते नजर आएंगे। अब अगली यानी जो अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि आपको बता दें कि अब आपके ऊपर दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने से आप अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा लाभ कमा पाएंगे। महादेव और माता पार्वती की कृपा से अब आप कई जगहों से धन का लाभ कमा पाएंगे। बता दें कि लॉटरी सट्टा से भी आपको लाभ होगा, तो वहीं शेयर मार्केटिंग और रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन से जुड़े हो तो विशेष लाभ होगा। भगवान भोलेनाथ माता पार्वती की कृपा से अब आप अपने घर परिवार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय दे पाएंगे। बड़े बुजुर्गों का सहयोग प्राप्त होगा। लव लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ खूबसूरत वक्त बिताने का मौका मिलेगा। अच्छा खासा उनके साथ आपको यानी बैठने और उठने का मौका मिलेगा। कुछ विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो सकती है। नए नए लोगों से मुलाकातें होंगी, कुछ विशेष आप कर पाएंगे जो अभी तक नहीं कर पाए थे, वो कामयाबी आपको प्राप्त होगी। अगली जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्त बता दे वृषभ राशि। वृषभ राशि के आपको अब भगवान भोलेनाथ माता पार्वती की विशेष कृपा दृष्टि इस बार की महाशिवरात्रि पर आपके ऊपर रहेगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। बता दें कि घर में कोई शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यों का आयोजन होगा, अविवाहित जातों के नए रिश्ते तय होंगे और रिश्तों की चर्चाएं हो सकती है, शादी ब्याह की चर्चाएं होंगी।
बता दें कि शादी विवाह के लिए डेट फिक्स हो सकते हैं। घर में संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। संतान की कामयाबी और तरक्की से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। अनेक जगहों से कामयाबी आपको मिलेगी। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती कृपा से अपार अपार धन संपदा मिल सकती है। बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में सुधार होगा। जी हाँ दोस्तों, अब अगली जो राशि आती है वो है यहाँ पर मिथुन राशि। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि मिथुन राशि को अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती कृपा से अब आप दिन दोनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। जो भी रुकावटें आ रही थी बिज़नेस व्यापार में, अब वो सारी चीज़ें खत्म होती नज़र आएगी। अब आप अपने जीवन में अनेक जगहों से धन का लाभ कमा पाएँगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती कृपा से दूर होने वाली है। बता दें कि इसमें आप के जो बड़े अधिकारी हैं जहाँ पर काम करते हैं, उनका पूरा पूरा सहयोग और समर्थन प्राप्त होगा। प्रोफेशनल लोगों से आपके संबंध बेहतर होंगे। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। अनेक जगहों से बड़ा धन लाभ हो सकता है। जीवन में चल रही परेशानियाँ भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती दूर करने वाली हैं। जीवन में आप कई प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त करेंगे, कामयाबी प्राप्त करेंगे। अब आपको यानी कि धन से मालामाल बनने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती अब कुबेर का खजाना लुटाने वाली हैं आपके ऊपर। अब अगली जो राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के याद को बताना चाहेंगे कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी चमकेगी और एक मार्च को इस बार की जो महाशिवरात्रि है, ये कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग लेकर आई है, जिसके कारण अब आपको भगवान भोलेनाथ का असीम कृपा प्राप्त होगा और इसी कारण से आप अपने बिज़नेस व्यापार का विस्तार कर पाएँगे। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, साझेदारी में अच्छा खासा लाभ होगा। ज्वेलरी का काम करते हैं या फिर इस समय आप कोई भी काम करते हैं, आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। विदेश की यात्राएँ होंगी, विदेशी कंपनी से आपको विशेष लाभ होगा। विदेश में अगर कोई काम चल रहा है तो आपको अच्छा खासा लाभ होगा। नए बिज़नेस व्यापार का विस्तार कर पाएँगे, नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत कर पाएँगे और नई चीज़ें करते नजर आएँगे। घर परिवार के लिए महत्वपूर्ण चीज़ों खरीदारी करेंगे। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ाव और लगाव बना रहेगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपको कई विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। जीवन में चल रही परेशानियाँ अब आपकी अब दूर होने वाली है। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपको कई प्रकार के और कई जगहों से बड़ा धन लाभ होता नजर आएगा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हर हर महादेव।